हेलो स्टूडेंट, अभी हम लोग ऑर्गेनिक केमिस्ट्री का पूरा डिटेल में पूरा फुल रिवीजन करने वाले हैं। पूरे फुल ऑर्गेनिक केमिस्ट्री का रिवीजन करेंगे और objective question, short question, long question सबको सही तरीका से देखेंगे। जो भी इंपॉर्टेंट ऑब्जेक्टिव होगा वो भी हम बताते जाएँगे, जो लॉन्ग क्वेश्चन इंपॉर्टेंट होगा उसको भी बताते जाएँगे और ऑब्जेक्टिव को हम लोग अच्छे तरीका से सॉल्व करेंगे। तो ढेर सारे ऑब्जेक्टिव को आज हम लोग को देखना है, तो सही तरीका से ध्यान देना है आप लोग को। सबसे पहला क्वेश्चन है कि निम्न में कौन सर्वाधिक क्षारीय है? निम्न में कौन सर्वाधिक क्षारीय है, मतलब यहाँ पे बोल रहा है कि सबसे अधिक बेसिसिटी का मान किसका है, सबसे स्ट्रॉन्ग बेस कौन है। तो आप लोग को बताए थे कि एमीन जो होता है वो बेस का काम करता है, क्योंकि उसमें नाइट्रोजन पर लोन पेयर इलेक्ट्रॉन होता है और वो लोन पेयर इलेक्ट्रॉन डोनेट करता है, इस कारण से वह लुईस बेस कहलाता है। तो अमोनिया लुईस बेस है, ये जितना भी एमीन है one degree, two degree, three degree, ये सब लुईस बेस है। तो यहाँ पे ये पूछ रहा है कि इसमें से सबसे स्ट्रॉन्ग बेस कौन है। तो आप लोग को हम बताए थे कि यहाँ पर बेंजीन के साथ एन एच टू है, तो बेंजीन के साथ एन एच टू है तो इस बेंजीन में नाइट्रोजन पर लोन पेयर है और ये लोन पेयर इलेक्ट्रॉन जो है बेंजीन के रेजोनेंस में भाग ले लेगा। ये जो लोन पेयर इलेक्ट्रॉन है ये बेंजीन में रेजोनेंस में भाग लेगा और रेजोनेंस बनाने के कारण इसका लोन पेयर रेजोनेंस में भाग ले लेगा, तो ये वीक बेस हो जाएगा। तो यहाँ पे पूछा है कि सबसे स्ट्रॉन्ग कौन है, सर्वाधिक बेसिक कौन है। तो याद रखना है कि सबसे ज्यादा स्ट्रॉन्ग होता है टू डिग्री, ये टू डिग्री एमीन है, ये थ्री डिग्री एमीन है और ये हो गया अमोनिया। तो याद रखना है कि इस सब में से सबसे ज्यादा बेसिक कौन होता है, सबसे ज्यादा बेसिक होता है टू डिग्री एमीन। आप लोग को हम ट्रिक बताए थे दो सौ तेरह, याद है आप लोग को, टू डिग्री, वन डिग्री और थ्री डिग्री। तो दो सौ तेरह ट्रिक याद रखना है कि सबसे स्ट्रांग में आता है टू डिग्री, सबसे स्ट्रांग में कौन आता है टू डिग्री। तो इस बात को आप लोग को दिमाग में रखना है। अगर इसमें से ये पूछता कि सबसे वीक बेस कौन है, तो सबसे वीक बेस होता ये एनिलीन। एनिलीन बेंजीन के ऊपर जब एन एच टू जुड़ता है तो इसको एनिलीन कहते हैं। और ये सबसे वीक क्यों है, क्योंकि इसमें लोन पेयर जो है वो रेजोनेंस पाई बॉन्ड के कारण, बेंजीन में पाई बॉन्ड के कारण रेजोनेंस बनता है, जिसके कारण से यहाँ से लोन पेयर हट जाता है। तो इसी कारण से ये लोन पेयर डोनेट नहीं कर पाता है, तो इस कारण से इसके बेसिसिटी का मान सबसे कम होता है। तो यहाँ पर सबसे इस चारों में से सबसे वीक पूछता तो आंसर ये है, और सबसे स्ट्रांग पूछेगा तो टू डिग्री, और टू डिग्री किसको बोलते हैं, एन एच को बोलते हैं। केवल एन आएगा तो थ्री डिग्री हो जाएगा, और ये तो अमोनिया ही है। अगला क्वेश्चन देखो, अगला क्वेश्चन है कि एमीन में नाइट्रोजन के प्रसंकरण अवस्था है, नाइट्रोजन का प्रसंकरण अवस्था होता है ना, हाइब्रिडाइजेशन स्टेट बताना है नाइट्रोजन का, वो भी किसमें, एमीन में। तो एमीन में नाइट्रोजन हम लोग को पता है कि तीन गो तो बॉन्ड बनाता है, तो तीन सिग्मा बॉन्ड हो जाएगा, और नाइट्रोजन के ऊपर एक लोन पेयर भी होता है, तो तीन सिग्मा और एक लोन पेयर, आंसर हो जाएगा चार, और चार के लिए आंसर क्या आएगा, एस पी, एस पी थ्री। तो याद रखना है कि प्राइमरी, सेकेंडरी, टर्सरी सब का सब एस पी थ्री होता है। अगला क्वेश्चन है कि एनिलीन को क्लोरोफॉर्म और अल्कोहलिक KOH के साथ गर्म करने पर बनता है। एनिलीन हो गया बेंजीन के ऊपर NH2 और उसका रिएक्शन करवाना है क्लोरोफॉर्म और अल्कोहलिक KOH के साथ गर्म करना है, तो बताना है कि क्या बनेगा। आप लोग को हम पढ़ाए थे क्लासरूम में कार्बाइल एमीन रिएक्शन। तो जब भी क्लोरोफॉर्म और KOH आएगा तो इसको हम लोग कार्बाइल एमीन रिएक्शन कहते हैं। और कार्बाइल एमीन रिएक्शन से बनता था बनता था आइसोसाइनाइड। क्या बनता था? आइसोसाइनाइड। आइसोसाइनाइड हम लोग बोलते हैं एनसी को। याद रखना है कि इसका हम नाम बताए थे आप लोग को, इसका नाम बताए थे आइसोसाइनाइड। आइसोसाइनाइड को ही कार्बाइल कहते हैं, कार्बाइल। आइसोसाइनाइड का एक और क्या नाम है? कार्बाइल एमीन। तो याद रखना है कि इसका सही आंसर है बी नंबर। ये काफी इंपॉर्टेंट है शॉर्ट क्वेश्चन के लिए भी। हो सकता है कि दो नंबर वाले क्वेश्चन में ये पूछ ले कि कार्बाइल एमीन रिएक्शन किसको कहते हैं, कार्बाइल एमीन रिएक्शन। तो एक बार आपका रिवीजन करवाते हैं। ये है कार्बाइल एमीन रिएक्शन। तो कार्बाइल एमीन रिएक्शन में क्या होता है? तो कार्बाइल एमीन रिएक्शन में होता यह है कि यह जो रिएक्शन है केवल वन डिग्री एमीन दिखाता है। सबसे पहला बात तो याद रखना है कि यह रिएक्शन केवल वन डिग्री एमीन दिखाता है, टू डिग्री एमीन और थ्री डिग्री एमीन यह रिएक्शन नहीं दिखाता है। उसके बाद कार्बाइल एमीन कहते किसको है? तो वैसा कार्बनिक प्रतिक्रिया जिसमें कि वन डिग्री एमीन क्लोरोफॉर्म और KOH के साथ प्रतिक्रिया करके आइसोसाइनाइड बनाता है, उसी को कार्बाइल एमीन रिएक्शन कहते हैं। तो ये हो गया वन डिग्री एमीन, इसका रिएक्शन क्लोरोफॉर्म के साथ है, KOH के साथ है। तो यहाँ पर का जो ये NH2 है ये बदल जाता है NC में। किसमें बदल जाता है? NC में। यहाँ का K और Cl मिलकर के KCl बाहर कर लेता है, H2O बाहर हो जाता है। तो याद रखना कि ये जो आइसोसाइनाइड बना इसी को हम लोग बोलते हैं, इसी को हम लोग बोलते हैं कार्बाइल एमीन। तो याद रखना कि कार्बाइल एमीन और आइसोसाइनाइड दोनों सेम चीज होता है, तो उसी का ये एग्जाम्पल है। तो ये दोनों जो एग्जाम्पल है वो उसी से रिलेटेड, उसी से रिलेटेड एग्जाम्पल है। तो आप लोग को दिमाग में रखना है कि ये हो गया कार्बाइल एमीन रिएक्शन और ये शॉर्ट क्वेश्चन के लिए काफी इंपॉर्टेंट है, हम VVI भी लगाए हुए हैं, तो इसको आप लोग को अच्छा तरीका से याद कर लेना है। तो इसका सही आंसर क्या हो गया? कार्बाइल एमीन। याद ना कार्बाइल बोलते हैं एनसी को, इसी का नाम आइसोसाइनाइड भी है और इसी का नाम कार्बाइल भी है। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन है कि मिथाइल एमीन को क्लोरोफॉर्म और अल्कोहलिक KOH के साथ गर्म करने में क्या बनता है? सेम टाइप क्वेश्चन है, यहाँ पर एनिलीन था, यहाँ पर मिथाइल एमीन है। एमीन जब भी आएगा और उसके साथ क्लोरोफॉर्म और अगर KOH है तो याद रखना कि ये कार्बाइल एमीन है। तो इसमें भी क्या बनेगा? तो इसमें बनेगा एनसी। एनसी खोजिए किसमें है, एनसी कहाँ पर? यहाँ पे देखिए शुरू में ही दिया हुआ है। तो इसका आंसर हो जाएगा ए नंबर। आंसर क्या हो जाएगा? ए नंबर। याद रखना है कि इसका नाम है मिथाइल आइसोसाइनाइड और आइसोसाइनाइड ही कार्बाइल होता है। तो ये भी है कार्बाइल एमीन रिएक्शन। तो काफी इंपॉर्टेंट है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से, ध्यान रखना है। अगला क्वेश्चन है कि सी टू, सी टू अणु में सिग्मा और पाई बॉन्ड की संख्या होती है। सी टू अणु में, ये क्वेश्चन बैंक का है, ध्यान रखना है कि सी टू में पूछा गया कि कितना सिग्मा और कितना पाई बॉन्ड होता है। याद रखना है कि इसमें सिग्मा बॉन्ड नहीं होता है, सी टू अपवाद कंडीशन है और इसमें केवल और केवल पाई बॉन्ड होता है। तो आंसर होगा C number, only pi bond, only two pi bond. तो याद रखना है कि सी टू में कार्बन कार्बन के बीच दो बॉन्ड बनता है और उसमें दोनों का दोनों पाई बॉन्ड बनता है, दोनों का दोनों क्या बनता है? Pi bond. तो यह याद रखना है कि इसका सही आंसर क्या है, इसका सही आंसर है ओनली टू पाई बॉन्ड। अगला क्वेश्चन देखो, अगला क्वेश्चन है कि निम्न में किस विधि से मिथाइल एमीन बनाया जाता है।
मिथाइल और एमीन, एमीन बनाने के लिए आप लोग को बताए थे कि एमीन बनाने का दो तरीका है। पहला तरीका था मेंडस रिएक्शन और अगला था हॉफमैन ब्रोमाइड रिएक्शन। तो हॉफमैन ब्रोमामाइड रिएक्शन, तो हॉफमैन का दो रिएक्शन आप लोग को पढ़ाए थे, एक पढ़ाए थे हॉफमैन ब्रोमामाइड और एक पढ़ाए थे हॉफमैन ओमोलेसिस। तो जैसे हॉफमैन आएगा याद रखना है कि उसमें एमीन बनेगा, याद रखना है कि उसमें क्या बनेगा, एमीन। तो एमीन बनाने का अगर कोई रिएक्शन है तो उसका नाम है हॉफमैन ब्रोमामाइड रिएक्शन। तो इस बात को आप लोग को सही तरीका से याद रखना है, हॉफमैन ब्रोमामाइड रिएक्शन। उर्ज रिएक्शन से क्या बनता था, एल्केन। कोल्ब्स रिएक्शन से क्या बनता है, एल्केन, एल्किन और एल्काइन। याद रखना है कि ये एन ई, ई एन ई और वाई एन ई तीनों को बनाता है। फ्रीडल क्राफ्ट रिएक्शन, तो फ्रीडल क्राफ्ट रिएक्शन किसको बोलते थे, जिसमें कि बेंजीन को बदलते थे टोलिन में, बेंजीन को बदलते थे किसमें, टोलिन में। लुईस एसिड के प्रेजेंस में रिएक्शन कराते थे, तो ये बनाता था, ये बनाता था टोलिन, ये बनाता था एल्केन, ये एल्केन, एल्किन, एल्काइन तीनों बनाता है। और एमीन बनाता है कौन, हॉफमैन ब्रोमामाइड रिएक्शन। तो इसका सही आंसर हो गया ये। अगला क्वेश्चन देखते हैं, निम्न में सबसे प्रबल भस्म, प्रबल भस्म कौन है, स्ट्रॉन्ग बेस कौन है, तो सबसे स्ट्रॉन्ग बेस कौन है, तो याद रखना है कि यहाँ पर देखो बेंजीन में एन एच टू है, तो ये तो वीक हो जाएगा क्योंकि इसका लोन पेयर इलेक्ट्रॉन रेजोनेंस में भाग ले लेगा। यहाँ पर भी देखो बेंजीन के साथ एन एच टू है, इसका भी लोन पेयर भाग ले लेगा, इधर से भी लोन पेयर भाग लेगा, इधर से भी लेगा। इसमें भी देखो नाइट्रोजन है और नाइट्रोजन पे लोन पेयर आएगा, जैसे बेंजीन आएगा तो लोन पेयर भाग ले लेगा रेजोनेंस में, यहाँ पे डायरेक्ट जुड़ा हुआ है। यहाँ पर देखो बेंजीन तो है लेकिन बेंजीन में डायरेक्ट नाइट्रोजन नहीं है, बीच में आ गया है सी एच टू, बीच में कौन आ गया है सी एच टू, और सी एच टू से जुड़ा हुआ है यह एन एच टू, मतलब ये बेंजीन है, बेंजीन के साथ में सी एच टू और सी एच टू के बगल में एन एच टू है, तो यहाँ पर रेजोनेंस नहीं बन पाएगा क्योंकि यहाँ पर बीच में कौन आ जा रहा है सी एच टू आ रहा है, ये डायरेक्ट बेंजीन से जुड़ा हुआ नहीं है, तो यहाँ रेजोनेंस नहीं बनेगा, तो सबसे स्ट्रॉन्ग बेस ये हो जाएगा। इस सबका लोन पेयर रेजोनेंस में भाग ले लेगा, इसलिए इस सबका बेसिसिटी उतना ज्यादा नहीं है। इसमें देखो ये हमको बताना था कि पारा और मेटा क्या है, तो याद रखना कि बेंजीन में टोटल छह कार्बन होता है, one two three four five six, छह कार्बन है, और इस छह कार्बन में से एक नंबर कार्बन को इप्सो बोलते हैं, दो नंबर पोजीशन को ऑर्थो बोलते हैं, तीन नंबर को मेटा बोलते हैं, चार नंबर को पारा बोलते हैं। दो नंबर और छह नंबर, इधर से वन टू थ्री फोर है तो इधर से भी वन टू थ्री फोर है, तो दो और छह को ऑर्थो बोलते हैं, तीन और पांच को मेटा बोलते हैं, चार नंबर को पारा बोलते हैं। ऑर्थो को ओ से सूचित करते हैं और मेटा को एम से, तो यहाँ एम लिखा गया मतलब मेटा पोजीशन पे नाइट्रो है और यहाँ पारा पोजीशन पे नाइट्रो है। फिलहाल इस सबसे मतलब ना है, मतलब है कि इसका आंसर होगा डी नंबर। इसका आंसर क्या होगा, इसका आंसर हो जाएगा डी नंबर। अगला क्वेश्चन देख रहे हैं हम लोग। अगला क्वेश्चन है कि निम्न में कौन क्षारीय सामर्थ्य का सही क्रम है, बताना है कि बेसिस, बेसिसिटी, बेसिसिटी का मान मतलब कौन सबसे अधिक बेसिक है, कौन अधिक क्षारीय है, तो क्षारीय का सही क्रम क्या है, तो क्षारीय का सही क्रम क्या है, तो यहां पर, यहां पर देखिए कि एन एफ है, नाइट्रोजन के साथ फ्लोरीन है, फ्लोरीन का ऋणात्मकता ज्यादा होता है, तो जब ज्यादा रहेगा तो ये इलेक्ट्रॉन को खींच लेगा, तो ये आंसर नहीं हो पाएगा। इसमें सबसे ज्यादा बेसिक हो जाएगा कौन, तो सबसे ज्यादा बेसिक हो जाएगा C S three N H two, ये हो गया C S three, C S three बोलते हैं एल्काइल ग्रुप को, ये इलेक्ट्रॉन भेजता है, ये इलेक्ट्रॉन के डेंसिटी को बढ़ाता है नाइट्रोजन पे। तो नाइट्रोजन पे लोन पेयर है जो आसानी से लोन पेयर दे सकता है, तो लोन पेयर तो सभी के पास है। लेकिन याद रखना है कि मिथाइल ग्रुप जो है ना, मिथाइल, इथाइल, प्रोपाइल, ब्यूटाइल, कोई भी एल्काइल ग्रुप रहेगा तो वो इलेक्ट्रॉन भेजने का काम करता है। तो यहाँ पर इलेक्ट्रॉन डेंसिटी बढ़ जाएगा तो ये आसानी से लोन पेयर इलेक्ट्रॉन डोनेट कर पाएगा। तो ये तीनों में से सबसे स्ट्रांग हो जाएगा C S three N H two, उससे कमजोर ये और उससे भी कमजोर ये। ये सबसे कमजोर क्यों हुआ? क्योंकि नाइट्रोजन से ज्यादा ऋणात्मक फ्लोरीन है। नाइट्रोजन के पास लोन पेयर इलेक्ट्रॉन है, लेकिन इसको खींच कौन लेगा? इसको खींच लेगा फ्लोरीन। और जब फ्लोरीन इलेक्ट्रॉन खींच लेगा तो याद रखना है कि इसका, इसका कम हो जाएगा। तो सबसे ज्यादा, सबसे ज्यादा हो जाएगा किसका? इसका। जैसे जैसे कार्बन बढ़ेगा, कोई भी एल्काइल ग्रुप होगा तो याद रखना है कि यहाँ पर इलेक्ट्रॉन का डेंसिटी बढ़ा देगा तो उसका बेसिसिटी बढ़ जाएगा। तो अमोनिया भी बेसिक है, ये भी बेसिक है, लेकिन इससे ज्यादा स्ट्रॉन्ग बेसिक, इससे ज्यादा स्ट्रॉन्ग बेसिक ये है। अगला क्वेश्चन देख रहे हैं। अगला क्वेश्चन है कि एसिडामाइड की अभिक्रिया बी आर टू और एन ए ओ एच के साथ कराते हैं तो क्या बनता है? ध्यान रखना ये होफमैन ब्रोमामाइड रिएक्शन। याद करो होफमैन में, होफमैन में क्या होता था? होफमैन में एमाइड का रिएक्शन, एमाइड का रिएक्शन करवाते थे बी आर के साथ और एन एच टू के साथ। बी आर के साथ और किसके साथ? एन एच टू के साथ। तो याद रखना कि इसका नाम था होफमैन ब्रोमामाइड रिएक्शन। तो होफमैन ब्रोमामाइड रिएक्शन से क्या बनता था? इससे बनता था एमीन। होफमैन ब्रोमामाइड रिएक्शन से क्या बनता था? एमीन बनता था। आप लोग को याद है या फिर हम उसका भी रिवीजन करवा दें? देखिए यहाँ पर रिवीजन कर लीजिए। यहाँ पर होफमैन का दो रिएक्शन है। दो रिएक्शन में से एक है होफमैन ब्रोमामाइड रिएक्शन और एक है होफमैन अमोलेसिस रिएक्शन। तो यहाँ पर देखो, यहाँ पर ये एमाइड है, आर हो गया, यह सी ओ और एन एच टू, ये सी ओ एन एच टू का एमाइड कहते हैं। इसका रिएक्शन करवाए थे बी आर टू और एन ए ओ एच के साथ। तो यहाँ से सी ओ हट गया था और ये आर के साथ डायरेक्ट आके अटैच हो गया था N H two, N H two. तो आर ये बीच से सी ओ हट जाएगा तो यहाँ बन जाएगा क्या? आर एन एच टू। इसी को बोलते थे वन डिग्री एमीन, प्राइमरी एमीन। तो याद रखना कि होफमैन ब्रोमामाइड रिएक्शन से बनता है प्राइमरी एमीन। होफमैन ब्रोमामाइड रिएक्शन से क्या बनता है? प्राइमरी एमीन। यहाँ आर के जगह हम सी एस थ्री ले लिए हैं तो एसिडामाइड हो गया। यही सेम टू सेम क्वेश्चन है। एसिडामाइड का रिएक्शन बी आर टू और एन ए ओ एच के साथ करवाना था तो बनता है मिथाइल एमीन। क्या बनता है? Methyl amine. Same to same आपको कॉपी में मिल जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि उसी में से होफमैन अमोलेसिस, तो याद ना होफमैन अमोलेसिस कहीं भी होफमैन आएगा तो एमीन बनेगा। बस दोनों में अंतर यह है कि ये केवल वन डिग्री बनाता है और होफमैन अमोलेसिस जो होता है ये one degree, two degree, three degree और, और क्वाटनरी, ये चारों तरह का एमीन बनाता है। तो दोनों एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है। होफमैन का क्वेश्चन हो सकता है कि एग्जाम में आ जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं हम लोग। तो इसका सही आंसर क्या हो गया? इसका सही आंसर हो गया मिथाइल एमीन। इसका सही आंसर क्या है? मिथाइल एमीन। अगला है नाइट्रो एल्केन के अवकरण से बनता है। नाइट्रो एल्केन का अवकरण, नाइट्रो बोलते हैं एन एच टू को, सॉरी नाइट्रो बोलते हैं एन ओ टू को, नाइट्रो बोलते हैं किसको? एन ओ टू को। तो एन ओ टू का करवाना है रिडक्शन। रिडक्शन में क्या होता है कि रिएक्शन होता है निसेंट हाइड्रोजन के साथ, तो हाइड्रोजन यहाँ से ऑक्सीजन को हटा देगा और हाइड्रोजन जाकर के यहाँ जुड़ जाएगा, तो ये बना देगा एमीन, तो ये भी बन जाएगा एमीन। तो इसका, इसका सही आंसर हो जाएगा प्राइमरी एमीन। सही आंसर क्या हो जाएगा? प्राइमरी प्राइमरी एमीन, ध्यान रखना है। प्राइमरी एमीन कहते हैं, इसमें कौन सा सिंबल है प्राइमरी एमीन का? तो नाइट्रोजन का दो बॉन्ड खाली है, दो कार्बन जुड़ेगा तो ये टू डिग्री हो गया। यहाँ नाइट्रोजन के साथ एक ही कार्बन जुड़ेगा तो ये हो गया वन डिग्री, और वन डिग्री को ही बोलते हैं प्राइमरी। ये तो अमोनिया है और ये तो अमोनियम है, तो ध्यान रखना है कि ये हो गया वन डिग्री, ये हो गया टू डिग्री। और केवल एन आता, केवल नाइट्रोजन रहता तो उसको थ्री डिग्री बोलते हैं। तो ये हो गया हम लोग का प्राइमरी एमीन। अगला क्वेश्चन है कि एमीन किसके व्युत्पन्न है, किसके व्युत्पन्न डेरिवेटिव, मतलब एमीन जो बनता है ना वो किससे बनता है? कार्बन डाइऑक्साइड से बनता है, अमोनिया से बनता है, यूरिया से बनता है या नन? तो इसका सही आंसर हो जाएगा, इसका सही आंसर होगा अमोनिया। अमोनिया से अगर एक हाइड्रोजन निकाल दो तो वन डिग्री एमीन बन जाएगा, अगर दो हाइड्रोजन निकाल दो तो टू डिग्री बन जाएगा, तीनों हाइड्रोजन निकाल दो तो थ्री डिग्री बन जाएगा। तो एमीन जो बनता है वो किससे बनता है? एमीन बनता है अमोनिया से। देखिए यहाँ पर आप लोग को पढ़ाए थे कि अमोनिया से जब एक हाइड्रोजन निकालते हैं तो वन डिग्री एमीन, दो हाइड्रोजन निकालते हैं तो टू डिग्री एमीन, और तीन हाइड्रोजन निकालते हैं तो थ्री डिग्री में। तो पहचान लीजिए ठीक से, हो सकता है कि केवल यही पहचानने आ जाएगा कि कौन कितना कितना होता है। वन डिग्री एमीन में एक एल्काइल ग्रुप होता है, टू डिग्री एमीन में दो एल्काइल ग्रुप होता है, तीन डिग्री एमीन में थ्री एल्काइल ग्रुप होता है। तो ये इसका आईयूपीएसी नेम भी हम लिखे हुए हैं। अब आगे हम लोग देख रहे हैं। अगला क्वेश्चन है कि इथाइल एमीन की अभिक्रिया, इथाइल एमीन की अभिक्रिया नाइट्रस एसिड से कराने पे क्या बनता है? नाइट्रस एसिड का फॉर्मूला होता है H N O two. Nitrous acid का फॉर्मूला क्या होता है? नाइट्रस एसिड का फॉर्मूला होता है H N O two. H N O two. ध्यान रखना है कि एच एन ओ टू का रिएक्शन करवाना है इथाइल एमीन के साथ। किसके साथ? इथाइल एमीन के साथ। तो देखते हैं कि यहाँ पर क्या बनेगा। तो अगर हम लोग इथाइल हो गया C two H five N H two, इसका रिएक्शन इसके साथ करवाना है। तो जब नाइट्रस एसिड के साथ रिएक्शन करवाएँगे तो यहाँ पर होगा क्या? तो यहाँ पर यह होगा कि यहाँ पर का दोनों नाइट्रोजन N2 गैस बाहर कर लेगा, यहाँ का हाइड्रोजन H2O बाहर कर लेगा और ये यहाँ से हट जाएगा और इसके जगह पर OH आ जाएगा। इसके जगह पर क्या आ जाएगा? OH। तो बन जाएगा इथाइल अल्कोहल। तो जब इथाइल एमीन का रिएक्शन नाइट्रस एसिड से कराते हैं तो इथाइल अल्कोहल। तो जब भी एमीन से अल्कोहल लाना हो तो याद रखना कि रिएक्शन करवाना पड़ता है किसके साथ? HNO2 के साथ। HNO2 का काम है कि यहाँ पर से एमीन को हटा के बदल देगा किसमें? एमीन को हटा के बदल देगा अल्कोहल में। तो अल्कोहल से अगर एमीन लाना हो तो अमोनिया से रिएक्शन, और अगर इससे इसमें जाना है तो रिएक्शन कराना होता है किससे? HNO2 से। तो ये काफी इंपॉर्टेंट है, आप लोग को दिमाग में रखना है। तो इसका सही आंसर क्या आ जाएगा? इसका सही आंसर हो जाएगा इथाइल एमीन का रिएक्शन इससे करवाए थे तो बनेगा इथाइल अल्कोहल। तो ये हो गया अल्कोहल। तो इसका सही आंसर हो गया इथाइल अल्कोहल। अब आगे ये है, ये नोट में हम लिखे हुए हैं कि ये सबसे कम बेसिक है और टू डिग्री सबसे स्ट्रॉन्ग बेसिक है। तो याद रखना है कि बेसिसिटी में सबसे पहले टू डिग्री, फिर वन डिग्री, दो सौ तेरह याद रखना है, दो सौ तेरह। उसके बाद एमीन और एमीन से भी, सॉरी अमोनिया और अमोनिया से भी, अमोनिया से भी सबसे कम बेसिक होता है कौन? एनिलीन, बेंजीन के साथ एन एच टू। ये कम बेसिक क्यों होता है? क्योंकि इसका लोन पेयर रेजोनेंस बना लेता है। इसका लोन पेयर क्या बना लेता है? रेजोनेंस। अब नोट में एक ऑब्जेक्टिव के लिए याद रखना है कि एसिड रेन में H two S O four और H N O three, H H two S O four और H N O three, H N O three पाया जाता है। तो अगर पूछेगा अम्ल वर्षा में कौन सा एसिड पाया जाता है तो सल्फ्यूरिक एसिड और नाइट्रिक एसिड, सल्फ्यूरिक एसिड और नाइट्रिक एसिड, इसमें भी इसका प्रतिशत ज्यादा होता है। अगर पूछेगा कि अम्ल वर्षा में कौन सा एसिड सबसे अधिक होता है तो आंसर होगा H two S O four. और वैसे ये दोनों प्रेजेंट रहता है किसमें, एसिड रेन में, अम्ल वर्षा में। सिरका, सिरका का सूत्र होता है क्या, एसिटिक एसिड, एसिटिक वेनिगर, वेनिगर बनता है किससे, एसिटिक एसिड से। आप लोग को बताए थे ना, लाल चींटी में पाया जाता है फॉर्मिक एसिड, सिरका में पाया जाता है एसिटिक एसिड, टमाटर में पाया जाता है ऑक्जेलिक एसिड, इमली में पाया जाता है टर्टरिक एसिड, नींबू में पाया जाता है साइट्रिक एसिड, है ना, सेब में पाया जाता है मेलिक एसिड। तो ये सब याद रखना है कि किसमें कौन कौन से एसिड, कौन कौन से एसिड पाया जाता है। अगला क्वेश्चन है कि कार्बोक्सिलिक एसिड का सामान्य सूत्र क्या है। तो कार्बोक्सिलिक एसिड हम लोग किसको बोलते हैं, सी डबल ओ एच को बोलते हैं कार्बोक्सिलिक एसिड, और उसके बगल में एल्काइल ग्रुप जुड़ाते हैं, आंसर हो जाएगा ए नंबर। आंसर क्या हो जाएगा, ए नंबर। याद रखना है कि एल्काइल हम लोग बोलते थे आर को, एल्काइल हम लोग किसको बोलते थे, आर। आर का फॉर्मूला था C N H two N plus one, तो इसका सही आंसर हो जाएगा ए नंबर। अगला क्या है, अगला है इथाइल अल्कोहल के ऑक्सीडेशन से क्या बनता है। याद करो आप लोग को बताए थे अल्कोहल का ऑक्सीडेशन करेंगे तो एल्डिहाइड, और एल्डिहाइड का ऑक्सीडेशन करेंगे तो कार्बोक्सिलिक एसिड। तो याद रखना है कि इसमें बनता है कार्बोक्सिलिक एसिड। अब यहाँ पर एसिड ये भी है, एसिड ये भी है और एल्डिहाइड ही बनता है। अब ये तीनों में से कौन सा सही होगा, ये तो अल्कोहल है, ओ एल किसको बोलते हैं, अल्कोहल को, तो ये आंसर तो नहीं होगा, बचा ये तीनों में। ये तीनों में कौन होगा, तो यहाँ पे देखो यहाँ पर इथ है, इथ का मतलब होता है कार्बन दो, तो कार्बन दो किसमें है, आपको ये चेक करना पड़ेगा कि इसमें किसमें कार्बन दो है। तो फॉर्मिक एसिड का फॉर्मूला क्या होता है, फॉर्मिक एसिड का फॉर्मूला होता है H C double O H, इसमें तो एक कार्बन है। फॉर्मल्डिहाइड का फॉर्मूला क्या होता है, एच सी एच ओ, इसमें भी एक कार्बन है। एसिटिक एसिड का फॉर्मूला क्या होता है, C S three C double O H, इसमें दो कार्बन है, तो इसमें यहाँ पे इथ में दो कार्बन है, तो दो कार्बन वाला एसिड बनेगा, तो दो कार्बन वाला एसिड कौन है, बी नंबर। तो इसका सही आंसर, इसका सही आंसर हो गया बी नंबर। अगला क्वेश्चन देख रहे हैं, अगला क्वेश्चन है कि फॉर्मिक एसिड और एसिटिक एसिड में विभेद करने के लिए किस अभिकारक का उपयोग किया जाता है। तो फॉर्मिक एसिड और एसिटिक एसिड में विभेद किसके द्वारा कर सकते हैं, तो याद रखना है कि एसिड, एसिड में जो विभेद होता है फॉर्मिक एसिड, वो आइडोफॉर्म के द्वारा होता है। किसके द्वारा, आइडोफॉर्म। तो आइडोफॉर्म जो होता है, आइडोफॉर्म के बारे में आपको थोड़ा सा समझना पड़ेगा, जरा ध्यान दीजिए आइडोफॉर्म के बारे में। यहाँ पर याद रखना है कि हेलोफॉर्म का तीन कंपाउंड है, क्लोरोफॉर्म, ब्रोमोफॉर्म और आइडोफॉर्म। क्लोरोफॉर्म, ब्रोमोफॉर्म और आइडोफॉर्म। तो क्लोरोफॉर्म किसको बोलते हैं, C H C L three को। ब्रोमोफॉर्म किसको बोलते हैं, C H B R three को। और आइडोफॉर्म किसको बोलते हैं, सी एच आई थ्री को। देखो यहाँ पर आई थ्री मतलब सब तीन बार है, इसलिए एक्स थ्री, और एक्स थ्री को बोलते हैं try hell, try halide, try halide. तो क्वेश्चन आएगा हेलोफॉर्म में कितने हेलोजन होते हैं, इसको क्या बोलते हैं, इसको बोलते हैं ट्राई हेलाइड। अब इसमें से क्लोरोफॉर्म इंपॉर्टेंट है और आइडोफॉर्म इंपॉर्टेंट है। क्लोरोफॉर्म, मीथेन से क्लोरोफॉर्म आप लोग को पढ़ाए थे, याद रखना कि ये काफी इंपॉर्टेंट है मीथेन से क्लोरोफॉर्म का कन्वर्सन।
और इसमें टेस्ट के रूप में इंपॉर्टेंट है आइडोफॉर्म। तो आइडोफॉर्म क्या होता है? तो आइडोफॉर्म आइडोफॉर्म इंपॉर्टेंट पहले क्यों है वो समझिए। ये दोनों कलरलेस होता है, ये दोनों क्या होता है? कलरलेस। ये दोनों पानी के जैसा होता है, लेकिन इसका कलर होता है पीला। इसका कलर क्या होता है? पीला। तो याद रखना है कि आइडोफॉर्म जब टेस्ट लगाते हैं ना उसमें तो कंपाउंड का कलर बदल जाता है। जैसे एल्डिहाइड में अगर आइडोफॉर्म टेस्ट देगा तो उसका कलर होता है पीला, लेकिन ये दोनों का कलर व्हाइट रहता है, इस कारण से इस ये टेस्ट इंपॉर्टेंट नहीं होता है। तो इंपॉर्टेंट होता है कौन? आइडोफॉर्म टेस्ट। तो आइडोफॉर्म का पहले फॉर्मूला याद रखिए। अब आइडोफॉर्म के बारे में ये जान लीजिए कि आइडोफॉर्म जो होता है वो एंटीसेप्टिक का भी काम करता है और इसका स्मेल होता है हॉस्पिटल। जब हम लोग किसी हॉस्पिटल में जाते हैं तो एक अलग तरह का स्मेल मिलता है। वो स्मेल किसका रहता है? वो स्मेल रहता है आइडो, आइडोफॉर्म का। और फ्लोरोफॉर्म जो होता है ना वो अनस्टेबल होता है। फ्लोरीन का ऋणात्मकता सबसे ज़्यादा होता है, जिस कारण से ये स्टेबल नहीं रह पाता है। तो ये इंपॉर्टेंट नहीं है, इंपॉर्टेंट इधर है। अब जरा समझते हैं कि आइडोफॉर्म टेस्ट देता कौन कौन है। तो वैसा एल्डिहाइड या कीटोन आइडोफॉर्म टेस्ट देता है जिसमें अल्फा मिथाइल कार्बोनाइल ग्रुप उपस्थित रहते हैं। याद रखना है कि कार्बोनाइल ग्रुप बोलते थे सी डबल बॉन्ड ओ को, सी डबल बॉन्ड ओ को कार्बोनाइल कहते हैं, और उसका अल्फा पोजीशन पर मिथाइल आना चाहिए। मिथाइल बोलते हैं सी एस थ्री को। तो अगर अल्फा पोजीशन पर मिथाइल है तब वो कार्बोनाइल ग्रुप देगा, तब वो आइडोफॉर्म टेस्ट देगा। तो देखते हैं जरा इसका आंसर क्या होगा। यहाँ पे देखो एल्डिहाइड है और एल्डिहाइड के ठीक बगल वाले कार्बन को अल्फा कहते हैं। एल्डिहाइड किसी भी फंक्शनल ग्रुप, किसी भी फंक्शनल ग्रुप के ठीक बगल में जो कार्बन होगा उसको हम लोग अल्फा कार्बन कहते हैं। तो ये हो गया अल्फा कार्बन। तो अल्फा पोजीशन पे देखो यहाँ पे मिथाइल है, अगर अल्फा पोजीशन पे मिथाइल आएगा तो वो आइडोफॉर्म टेस्ट देगा, वो आइडोफॉर्म टेस्ट देगा। तो ये आइडोफॉर्म टेस्ट देगा, ध्यान रखना है। इसमें देखो इस ये दोनों सेम चीज है, याद रखना है कि यहाँ पर हम केवल स्ट्रक्चर बना दिए तो ये भी अल, इसमें है। यहाँ पे देखो कीटोन है, कीटोन के दोनों तरफ में अल्फा है और अल्फा पे देखो मिथाइल है। तो जब भी मिथाइल आएगा अल्फा पोजीशन पर तो याद रखना है कि वो आइडोफॉर्म टेस्ट, आइडोफॉर्म टेस्ट देगा। यहाँ पे देखो ये एल्डिहाइड है और इसके बगल में हाइड्रोजन है, इसका मतलब यहाँ मिथाइल नहीं है, तो ये आइडोफॉर्म टेस्ट नहीं देगा। अगला देखो यहाँ पर फिर एल्डिहाइड है और एल्डिहाइड के बगल में अल्फा पोजीशन पर मिथाइल नहीं, यहाँ पर सी एस टू है, मिथाइल बीटा पोजीशन पर है, तो ये भी आइडोफॉर्म टेस्ट नहीं देगा। आइडोफॉर्म दिखाने के लिए अल्फा पोजीशन पर आना चाहिए मिथाइल, अल्फा पोजीशन पे क्या आना चाहिए? मिथाइल। उसी तरह देखो यहाँ पे कीटोन है, कीटोन के दोनों तरफ बेंजीन है और जब दोनों तरफ बेंजीन रहेगा तो ये आइडोफॉर्म टेस्ट नहीं देगा। याद रखना है कि अल्फा पोजीशन पर आना चाहिए मिथाइल, तभी वो आइडोफॉर्म टेस्ट देता है। तो यहाँ पे मिथाइल नहीं है, इस कारण से आइडोफॉर्म टेस्ट नहीं मिलेगा। अगला देखो यहाँ पर सी डबल बॉन्ड ओ, इधर तो बेंजीन है लेकिन इस साइड में मिथाइल है। जैसे फंक्शनल ग्रुप के ठीक बगल वाले कार्बन को अल्फा कहता है, और अल्फा पे अगर मिथाइल आ गया तो ये आइडोफॉर्म टेस्ट देगा, तो ये आइडोफॉर्म टेस्ट देगा। तो इस तरह से हम लोग पहचान सकते हैं कि कौन आइडोफॉर्म टेस्ट दिखाएगा और कौन आइडोफॉर्म टेस्ट नहीं दिखाएगा। यहाँ पे देखो बीच में कीटोन है, इस साइड में इथाइल है, इस साइड में मिथाइल है, तो अल्फा पोजीशन में मिथाइल आ गया, एक भी तरफ मिथाइल आ जाएगा तो वो आइडोफॉर्म टेस्ट, आइडोफॉर्म टेस्ट देगा। अगला क्या है? अगला ये है कि वैसा अल्कोहल जिसमें अल्फा मिथाइल होते हैं वह अल्कोहल भी आइडोफॉर्म टेस्ट देते हैं। तो याद रखना कि आइडोफॉर्म टेस्ट तीन गो कंपाउंड देता है, एल्डिहाइड देता है, कीटोन देता है और अल्कोहल देता है। तो ये तीन फंक्शनल ग्रुप है जो कि आइडोफॉर्म टेस्ट देता है, लेकिन acid, carboxylic acid iodoform test नहीं देता है, ध्यान रखना है। तो अब यहाँ पर देखो ये अल्कोहल जिस कार्बन से जुड़ा तो ये तो हो गया मेन कार्बन, और इसके ठीक बगल वाले कार्बन को अल्फा बोले और अल्फा पे मिथाइल आ गया, तो इस कारण से ये आइडोफॉर्म टेस्ट देगा। तो याद रखना कि अल्कोहल में केवल इथाइल अल्कोहल ही आइडोफॉर्म टेस्ट देता है। यहाँ पे देखो ये जो कार्बन जिस, ये अल्कोहल जिस कार्बन से जुड़ा है तो ये तो मेन कार्बन हो गया, इसके बगल वाले कार्बन को अल्फा बोलेंगे। और यहाँ पर देखो इस जगह पर मिथाइल नहीं है, मिथाइल नहीं है, इस कारण से ये आइडोफॉर्म टेस्ट नहीं देगा। मिथाइल, मिथाइल आ गया बीटा पोजीशन पर। ब्लीचिंग पाउडर का सूत्र होता है C A O C L two, C A O C L two, और ये भी आइडोफॉर्म टेस्ट देता है, ये अपवाद में है, इसको अलग से याद रखना है। तो आइडोफॉर्म टेस्ट कौन कौन देता है, तो एक तो एल्डिहाइड देता है, सी एच ओ देता है, उसके बाद एक देता है कीटोन, और उसके बाद एक देता है अल्कोहल। लेकिन इस सब में याद रखना है कि इस सब में भी केवल वही दे पाएगा जिसके अल्फा पोजीशन पर मिथाइल होगा, जिसके अल्फा पोजीशन पर क्या रहेगा, मिथाइल। अगर अल्फा पोजीशन पर मिथाइल है तो आइडोफॉर्म टेस्ट देगा। अगर कोई पूछेगा कि फॉर्मल्डिहाइड और एसिटल्डिहाइड में अंतर बताएं, तो बोलेंगे फॉर्मल्डिहाइड आइडोफॉर्म टेस्ट नहीं देता है और एसिटल्डिहाइड आइडोफॉर्म टेस्ट देता है। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इस बात को आप लोग को इस बात को आप लोग को सही तरीका से याद रखना है। तो ये हो गया, इस तरह से हम लोग पहचान सकते हैं कि कौन आइडोफॉर्म टेस्ट देगा, कौन आइडोफॉर्म टेस्ट नहीं देगा। अब जरा सा आप लोग इसका आंसर बताइए, इसमें बताइए कि ये आइडोफॉर्म टेस्ट देगा। देखो सी एच ओ है एल्डिहाइड, और एल्डिहाइड के बगल में हाइड्रोजन है, तो ये आइडोफॉर्म टेस्ट नहीं देगा क्योंकि मिथाइल नहीं आया है। यहाँ पे देखो एल्डिहाइड और उसके बगल में मिथाइल है अल्फा पोजीशन पर, तो ये आइडोफॉर्म टेस्ट देगा। इस तरह से यहाँ पे देखो ये हो गया C double bond O ketone, और इसके बगल में इधर भी अल्फा इधर भी अल्फा, और दोनों तरफ मिथाइल है, इसका मतलब ये भी आइडोफॉर्म टेस्ट देगा। इसको बोलते थे डाई मिथाइल कीटोन, इसी को बोलते हैं एसीटोन। कीटोन का एक ही कंपाउंड इंपॉर्टेंट है और वो यही है एसीटोन, याद रखना है। उसी तरह से यहाँ पर देखो, यहाँ पर कीटोन है, इधर इथाइल है, इधर भी इथाइल है, यहाँ पर अल्फा पोजीशन है लेकिन अल्फा पोजीशन मिथाइल नहीं है, इस कारण से ये आइडोफॉर्म टेस्ट नहीं देगा। यहाँ पर देखो मिथाइल अल्कोहल है, ये तो मेन कार्बन से जुड़ गया, इसके बगल में आना चाहिए मिथाइल। याद रखना कि ये मिथाइल अल्कोहल आइडोफॉर्म टेस्ट नहीं देता है, मिथाइल अल्कोहल आइडोफॉर्म टेस्ट नहीं देता है। यहाँ पे देखो ये हो गया अल्कोहल, इसके जो कार्बन से जुड़ा ये हो गया मेन कार्बन, इसके बगल वाले कार्बन को अल्फा बोलते हैं, तो ये हो गया हम लोग के लिए अल्फा पोजीशन में मिथाइल आ गया, तो ये आइडोफॉर्म टेस्ट, आइडोफॉर्म टेस्ट देगा। अगला देखो ये हो गया फंक्शनल ग्रुप, मेन कार्बन यहाँ है और इसके बगल वाले कार्बन को अल्फा कहते हैं और अल्फा पोजीशन पर मिथाइल है। सोच के बताइए आप लोग कि क्या ये आइडोफॉर्म टेस्ट देगा।
<coughs> तो याद रखना है कि ये आइडोफॉर्म टेस्ट नहीं देगा। क्यों नहीं देगा? क्योंकि आपको केवल अल्फा नहीं देखना है, ये भी देखना है कि बगल में एसिड आ गया, और एसिड, एसिड जो होता है वो आइडोफॉर्म टेस्ट नहीं देता। आइडोफॉर्म टेस्ट देता है अल्कोहल, एल्डिहाइड और कीटोन। अल्कोहल, एल्डिहाइड और कीटोन। यहाँ पर एसिड है, यह कंफ्यूजन करने के लिए ऑप्शन में रहेगा, याद रखना है आप लोग को ठीक तरीका से। अगला देखो यहाँ पर अल्कोहल है, अल्कोहल जिस कार्बन से जुड़ा है वो मेन कार्बन हो गया और उसके बगल वाले कार्बन को अल्फा कहते हैं, तो अल्फा पे मिथाइल आ गया, तो ये आइडोफॉर्म टेस्ट, आइडोफॉर्म टेस्ट देगा। यहाँ पर कीटोन है, मिथाइल नहीं है, तो ये आइडोफॉर्म टेस्ट नहीं देगा। तो मेरे ख्याल से आप लोग आसानी से पहचान लीजिएगा कि कौन आइडोफॉर्म टेस्ट देगा, कौन आइडोफॉर्म टेस्ट नहीं देगा। अब आगे के ऑब्जेक्टिव को हम लोग देख रहे हैं। निम्न में कौन आइडोफॉर्म टेस्ट देता है? निम्न में कौन आइडोफॉर्म टेस्ट देता है? तो आइडोफॉर्म टेस्ट में ये तो मिथाइल अल्कोहल है, ये नहीं देगा। अल्कोहल में केवल एक को देता है, इथाइल अल्कोहल, तो इसका नाम है इथाइल अल्कोहल। यहाँ पे देखो ये मेन कार्बन हो गया, इसके बगल वाले कार्बन को अल्फा बोलेंगे, यहाँ पे मिथाइल है, तो मिथाइल अल्कोहल आ गया, तो ये आइडोफॉर्म टेस्ट, आइडोफॉर्म टेस्ट दिखाएगा। तो इस बात को आप लोग को दिमाग में रखना है। ये वाले ऑब्जेक्टिव में थोड़ा सा गलत हो गया, ध्यान रखना। यहाँ फॉर्मिक एसिड दिया है, एसिड का जांच आइडोफॉर्म टेस्ट नहीं होगा, आइडोफॉर्म टेस्ट नहीं होगा। इसका आंसर होगा टॉलिन्स रिएजेंट। आंसर क्या होगा? टॉलिन्स रिएजेंट। टॉलिन्स रिएजेंट के द्वारा जो होता है, टॉलिन्स रिएजेंट फॉर्मिक एसिड देता है, लेकिन एसिटिक एसिड नहीं देता। यहाँ पूछ रहा है कि फॉर्मिक एसिड और एसिटिक एसिड में, एसिटिक एसिड में विभेद करना है, अंतर करना है। तो अंतर अगर करना है एसिटिक एसिड और फॉर्मिक एसिड में, तो इसका आंसर होगा टॉलिन्स रिएजेंट। क्या होगा? टॉलिन्स रिएजेंट। टॉलिन्स रिएजेंट को आप लोग को बताए थे सिल्वर मिरर टेस्ट, इसी का दूसरा नाम क्या था? सिल्वर मिरर टेस्ट। याद रखना है कि एसिड का कोई भी compound iodoform test, iodoform test नहीं देता, इसको जरा सा आप लोग को सही कर लेना है। अगला क्या है? निम्न में कौन केनिजारो रिएक्शन देता है? केनिजारो, केनिजारो के बारे में आप लोग को बताए थे दो रिएक्शन, एक एल्डोल और एक केनिजारो। तो याद रखना है कि एल्डोल जो होता था उसमें अल्फा रहना चाहिए और केनिजारो में अल्फा हाइड्रोजन नहीं रहना चाहिए। याद आया आप लोग को? <coughs> याद रखना है आप लोग को कि केनिजारो में अल्फा हाइड्रोजन, अल्फा हाइड्रोजन नहीं होना चाहिए। तो देखो यहां पर ये तो एसिड है, एसिड एल, केनिजारो केवल एल्डिहाइड देखा था, केनिजारो केवल क्या देखा था? एल्डिहाइड। तो ये तो गलत हो गया, एल्डिहाइड यहाँ है, एल्डिहाइड यहाँ, कीटोन, कीटोन भी नहीं दिखाता है, तो आंसर ये दोनों में से होगा। अब यहाँ पर देखो अल्फा है, अल्फा हाइड्रोजन है, अल्फा हाइड्रोजन रहेगा तो ये एल्डोल देगा, एल्डोल याद रखना, एल्डोल मतलब हाँ हाँ और केनिजारो मतलब ना ना, जिसमें नहीं रहेगा वो केनिजारो दिखाएगा। इसका सही आंसर होगा formic acid, formic sorry formaldehyde, formaldehyde, इसका नाम क्या है? फॉर्मल्डिहाइड, एल्डिहाइड ना यहाँ पर है फॉर्मल्डिहाइड। तो केनिजारो रिएक्शन केवल और केवल एल्डिहाइड दिखाता है, केवल कौन दिखाता है? एल्डिहाइड, ठीक से याद रखिएगा। एल्डोल जो होता है, एल्डोल एल्डिहाइड भी दिखाता है और कीटोन भी दिखाता है। एल्डोल कंडेंसेशन एल्डिहाइड भी दिखाता है और कीटोन भी दिखाता है, लेकिन केनिजारो केवल और केवल एल्डिहाइड दिखाता है, और एल्डिहाइड में भी केवल वही दिखाता है जिसमें अल्फा हाइड्रोजन, जिसमें अल्फा हाइड्रोजन नहीं रहता है। तो इसमें अल्फा हाइड्रोजन नहीं है, यहाँ देखो अल्फा हाइड्रोजन है तो ये केनिजारो नहीं दिखाएगा, ये केनिजारो दिखाएगा। तो केनिजारो दिखाता है फॉर्मल्डिहाइड और एक दिखाता है बेंजल्डिहाइड। एक कौन दिखाता है? बेंजल्डिहाइड। अगला क्वेश्चन देखो, श्रृंखलन गुण प्रबल होता है, मतलब बताना है केटिनेशन प्रॉपर्टी। ये केटिनेशन प्रॉपर्टी क्या है? श्रृंखलन गुण कहते हैं कि सबसे ज्यादा श्रृंखला कौन बनाता है, सबसे ज्यादा कंपाउंड का निर्माण कौन कर सकता है? सल्फर करता है, नाइट्रोजन करता है, सिलिकॉन करता है या कार्बन करता है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा कार्बन। हम लोग को पता है कि पूरे केमिस्ट्री में सबसे ज्यादा अगर कोई यौगिक बनाता है तो वो कौन बनाता है? वो बनाता है कार्बन। कार्बन सबसे अधिक यौगिक बनाता है और यौगिक जो अधिक बनाता है उसे कहते हैं श्रृंखलन गुण, केटेनेशन प्रॉपर्टी, केटेनेशन प्रॉपर्टी। अगला है कि निम्न में कौन एल्डिहाइड और कीटोन में विभेद कर सकता है? तो एल्डिहाइड और कीटोन में विभेद कर सकता है टॉलिन्स रिएजेंट भी और फेलिंग सॉल्यूशन भी। तो टॉलिन्स तो यहाँ दिया नहीं, तो आंसर हो जाएगा, आंसर हो जाएगा Fehling solution, A number, A number answer. अगला है कि टॉलिन्स रिएजेंट में, टॉलिन्स रिएजेंट निम्न में से कौन है? अच्छा, टॉलिन्स रिएजेंट का फॉर्मूला पूछा गया है यहाँ पे। टॉलिन्स रिएजेंट बोलते थे big bracket A G N O three का होल टू और इसके ऊपर में एक प्लस, इसके ऊपर में एक प्लस, तो इसका आंसर हो जाएगा डी नंबर। इसका आंसर कितना नंबर हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा, इसका आंसर हो जाएगा डी नंबर। तो इसका सही आंसर हो गया डी, डी नंबर। ध्यान रखना, टॉलिन्स रिएजेंट का फॉर्मूला याद रखना, इसी को बोले थे सिल्वर मिरर टेस्ट। इसमें चांदी था, इसका नाम था सिल्वर मिरर टेस्ट। याद रखना, टॉलिन्स रिएजेंट और सिल्वर मिरर टेस्ट दोनों एक ही होता है। अगला है कि कार्बोनाइल क्लोराइड द्वारा टॉलिन्स का बेंजल्डिहाइड में बदलना, टॉलिन्स को बेंजल्डिहाइड में बदलना कहलाता है। तो टॉलिन्स को बेंजल्डिहाइड में कौन, बेंजल्डिहाइड मात्र एक ही रिएक्शन से बनता है, उसका नाम है इटार्ड रिएक्शन। उसका नाम क्या है? इटार्ड रिएक्शन। अगला है कि निम्न में कौन कार्बोनाइल ग्रुप नहीं है। कार्बोनाइल हम लोग किसको बोलते हैं? कार्बोनाइल बोलते हैं सी डबल बॉन्ड ओ, इसको बोलते हैं कार्बोनाइल। ऐसा जहां पर भी आएगा उसको कार्बोनाइल कहेंगे। तो कार्बोनाइल पूछ रहा है कौन नहीं है। तो एल्डिहाइड का स्ट्रक्चर क्या होता है? एल्डिहाइड होता है सी डबल बॉन्ड ओ और एच। एल्डिहाइड में सी डबल बॉन्ड ओ है, कीटोन में भी है, एसिटिक एसिड में, कार्बोक्सिलिक एसिड में भी है, अल्कोहल में नहीं है, क्योंकि अल्कोहल बोलते हैं ओ एच को और ओ एच में ऐसा नहीं बन पाएगा। तो इसका मतलब कार्बोनाइल ग्रुप कौन नहीं है? अल्कोहल नहीं है। तो जिसमें भी ऐसा बनेगा उसको बोलते हैं कार्बोनाइल ग्रुप। और कार्बोनाइल ग्रुप में एक सिग्मा, दो सिग्मा, तीन सिग्मा, मतलब कार्बोनाइल ग्रुप एस पी टू है। कार्बोनाइल ग्रुप क्या है? S P, S P two है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन ये है कि मानव शरीर में, मानव शरीर में कौन सा अंग, मानव शरीर में कौन सा अंग शरीर के कार्बन डाइऑक्साइड को निकालने के लिए जिम्मेदार है? कार्बन डाइऑक्साइड को कौन निकालता है, है ना? तो कार्बन डाइऑक्साइड को निकालता है किडनी। कार्बन डाइऑक्साइड कौन निकालता है? किडनी निकालता है। अगला है कि निम्न में कौन ओजोन परत को नष्ट करता है? ओजोन परत को नष्ट कौन करता है? तो ओजोन परत को नष्ट करने वाला तत्व कौन सा है? सल्फर है, कार्बन है, क्लोरीन है या ऑक्सीजन है? तो ओजोन बोलते हैं किसको? ओ थ्री को। ओजोन किसको बोलते हैं? ओ थ्री को। ये अच्छा ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है। पूछ रहा है इसको ओजोन के परत को नष्ट कौन करता है? तो इसको नष्ट करता है क्लोरीन। इसको नष्ट कौन करता है? क्लोरीन। और इसी के साथ में इससे ज्यादा बढ़िया ऑप्शन में ये था सी एफ सी, इसको बोलते हैं dichloro difluoro carbon, dichloro difluoro carbon. तो ये ऑप्शन में नहीं दिया था, लेकिन याद रखना कि ये भी ऑप्शन में दे सकता है। याद रखना है कि ओजोन का परत मेन जो डैमेज होता है ना वो इसी के कारण होता है, इसी कारण होता है और क्लोरीन के भी कारण होता है, लेकिन इसका मेन, मेन कंपाउंड ये है। हम लोग इसका यूज करते हैं किसमें? फ्रिज में और एसी में। एसी और फ्रिज जो ठंडा करता है वो किस गैस के कारण ठंडा करता है? इसी सी एफ सी के कारण, डाइक्लोरो डाइफ्लोरो कार्बन। ध्यान रखना इसका फॉर्मूला होता है C F two C L two. इसी को फ्यूरॉन भी बोलते हैं। इसी को क्या बोलते हैं? इसी को बोलते हैं फ्यूरॉन। तो आप लोग को सही तरीका से, सही तरीका से कवर कर लेना है। तो ये हो गया हम लोग का, ये हो गया हम लोग का ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन, ऑर्गेनिक केमिस्ट्री से रिलेटेड ऑब्जेक्टिव, ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन हो गया। अगला आप लोग को डीडीटी को ठीक से देख लेना है। डीडीटी में क्लोरोबेंजीन का रिएक्शन करवाया गया क्लोरल के साथ, और क्लोरल के साथ जब रिएक्शन करवाते हैं तो यहाँ पर से एच टू ओ बाहर हो जाता है और ये दोनों बेंजीन आके इसमें जुड़ जाता है और इसका इसमें बन जाता है क्या? इसमें बन जाता है डीडीटी। डीडीटी का फुल फॉर्म क्या है? Dichloro diphenyl trichloro ethane. Dichloro diphenyl trichloro ethane, ये हो गया डीडीटी के बारे में। क्वेश्चन आएगा कि डीडीटी में क्लोरोबेंजीन का प्रतिक्रिया किससे करवाते हैं? तो डीडीटी में क्लोरोबेंजीन का प्रतिक्रिया करवाते हैं क्लोरल के साथ। क्लोरल का फॉर्मूला भी पूछ सकता है, ध्यान रखना क्लोरल काफी इंपॉर्टेंट कंपाउंड है, इसका फॉर्मूला ठीक से याद कर लेना है C C L three C H O. याद रखना है कि तीन हाइड्रोजन हट गया और उसके जगह पे तीन क्लोरीन आ गया, तो C C L three C H O को बोलते हैं क्लोरल। क्या बोलते हैं? क्लोरल बोलते हैं। तो ध्यान रखना है कि ये डीडीटी, डीडीटी हो गया, ये डीडीटी का आईयूपीएसी नेम है और इसके डीडीटी के बारे में कुछ बात लिखा हुआ है। तो ये हो गया किसके बारे में? डीडीटी के बारे में। ये है इटार्ड रिएक्शन। ये कौन सा रिएक्शन है? इटार्ड रिएक्शन, जिससे बना था टोलिन से बेंजल, बेंजल डिहाइड। तो ये था हम लोग का इटार्ड रिएक्शन। अब यहाँ पर कुछ अंतर है। अंतर में क्या है कि एल्डिहाइड और कीटोन में अंतर। तो एल्डिहाइड और कीटोन में ये अंतर है, इसको शॉर्ट क्वेश्चन के लिए काफी इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखना है। ये हो गया ये दोनों के बीच में, ये दोनों के बीच में अंतर। अगला अंतर है फॉर्मिक एसिड और एसिटिक एसिड में अंतर। फॉर्मिक एसिड और एसिटिक एसिड में अंतर। तो सही तरीका से इसको याद कर लेना है शॉर्ट क्वेश्चन के लिए। फिर है फॉर्मल डिहाइड और एसिटल डिहाइड में अंतर, फॉर्मल डिहाइड और एसिटल डिहाइड में अंतर। तो ये जो जो अंतर है हम सबको एक जगह पर लिख दिए हैं। अगला इंपॉर्टेंट है फिनॉल और अल्कोहल के बीच अंतर, फिनॉल और अल्कोहल के बीच अंतर। ये सारा क्वेश्चन आप लोग को हम कॉपी में लिखवाए हुए हैं, तो सही तरीका से सबको याद कर लेना है। ग्लाइकोल में दो अल्कोहल होता है, ग्लिसरॉल में तीन अल्कोहल होता है, और ये तो हो गया इथाइल अल्कोहल। याद रखना है कि पूछेगा कि ग्लिसरॉल में कितने अल्कोहल है, तो इसको बोलेंगे ट्राईहाइड्रिक अल्कोहल। इसको क्या बोलेंगे? ट्राईहाइड्रिक। एक दो तीन है तो ग्लिसरॉल को कहते हैं ट्राईहाइड्रिक अल्कोहल और ग्लाइकोल को बोलते हैं डाईहाइड्रिक अल्कोहल। इसमें अल्कोहल दो गो होता है। तो इस तरीका से ये हम लोग ऑर्गेनिक केमिस्ट्री का, ऑर्गेनिक केमिस्ट्री का रिवीजन कर लिए। अब यहाँ पर ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन ऑर्गेनिक केमिस्ट्री का सही तरीका से देखते जाना है। अगला है कि ग्लूकोज तथा फ्रुक्टोज में कायरल कार्बन की संख्या होती है, तो ग्लूकोज में कायरल कार्बन चार होता है और फ्रुक्टोज में कायरल कार्बन तीन होता है। ये हो गया बायोमोलिक्यूल चैप्टर का। किसका हो गया? बायोमोलिक्यूल चैप्टर का क्वेश्चन है। तो इस बात को दिमाग बना, ग्लूकोज एल्डोज कंपाउंड है और फ्रुक्टोज कीटोस कंपाउंड है। स्वाद में ज्यादा मीठा कौन होता है? स्वाद में ज्यादा मीठा होता है फ्रुक्टोज। अगला है कि निम्न में कौन सा यौगिक एडिशन रिएक्शन नहीं दिखाता है? एडिशन, एडिशन दिखाते, एडिशन वही दिखाता है, एडिशन दिखाने के लिए उसमें पाई बॉन्ड का होना जरूरी है। अगर पाई बॉन्ड रहेगा तो ही एडिशन दिखाएगा, तो जिसमें पाई बॉन्ड नहीं रहेगा वो एडिशन नहीं दिखाएगा। तो पूछ रहा है कि योगशील अभिक्रिया, योगशील अभिक्रिया कौन नहीं दिखाता है? तो नहीं दिखाएगा जो जिसमें ए एन ई आएगा। ए एन ई को पहचानने का तरीका दुगना से दो ज्यादा, दुगना से दो ज्यादा, तो इसका आंसर हो गया ये नंबर। अगला क्वेश्चन क्या है? अगला क्वेश्चन है कि निम्न में किस यौगिक की विद्युत ऋणात्मकता सबसे अधिक है? याद रखना है कि इसमें सबका हाइब्रिडेशन स्टेट निकालना है। सबसे ज्यादा ऋणात्मक होता है एसपी, फिर sp2 और सबसे कम होता है sp3। तो इसमें, इसमें एसपी इसका हो गया, ये ट्रिपल बॉन्ड वाला कंपाउंड है सी टू एच टू, तो इसका आंसर एसपी है। तो एसपी के ऋणात्मकता का मान सबसे अधिक होता है। एसिटिलीन को जब लाल तप्त तांबा नली से गुजारते हैं तो कौन से यौगिक का निर्माण होता है? कौन से यौगिक का? आप लोग को पढ़ाए थे ना कि बेंजीन बनाने का तरीका क्या था कि एसिटिलीन को रेड हॉट कॉपर ट्यूब से पास करना होता था, है ना, तो उसका तीन मॉलिक्यूल जुड़ जाता था और बना लेता था बेंजीन। तीन मॉलिक्यूल जुड़ के क्या बनाता था? बेंजीन। कैल्शियम कार्बाइड जल से प्रतिक्रिया करके कौन सा गैस मुक्त करता है? तो कैल्शियम कार्बाइड का सूत्र होता है C A C two, C A C two, इसका प्रतिक्रिया जल से करवाना है तो ये बन जाएगा कौन? ये बन जाएगा हम लोग का एसिटिलीन, और यहाँ पर बाहर हो जाएगा, बाहर हो जाएगा सी ए ओ एच का होल टू, सी ए ओ एच का होल टू। तो यहाँ पे क्या बनता है? यहाँ एसिटिलीन गैस बनता है। तो इसका आंसर हो जाएगा acetylene C two H two, C two H two. अगला है कि बेंजीन में कार्बन का प्रसंकरण, ये तो आप लोग को याद ही होगा sp2। अगला है बेंजीन में सिग्मा और पाई बॉन्ड का अनुपात होता है, तो सिग्मा का संख्या 12 होता है, पाई का संख्या 3 होता है, अनुपात निकालेंगे तो चार अनुपात एक आ जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि क्या होता है जब क्या होता है जब फिनॉल की प्रतिक्रिया जिंक डस्ट के साथ कराते हैं? तो जब फिनॉल का रिएक्शन जिंक डस्ट के साथ कराते हैं तो जिंक फिनॉल के ओ को हटा लेता था और इसमें भी बनता था बेंजीन। आप लोग को पढ़ाए थे हम बेंजीन से फिनॉल बनाना, तो बेंजीन से फिनॉल बनाना होता था तो कन्वर्सन आता था जिंक के साथ। किसके साथ में? जिंक के साथ। इसी तरह से है सबसे अधिक सीनियर फंक्शनल ग्रुप कौन है, सबसे बड़ा फंक्शनल ग्रुप कौन है? तो सबसे बड़ा फंक्शनल ग्रुप है कार्बोक्सिलिक एसिड। सबसे बड़ा फंक्शनल ग्रुप कौन है? Carboxylic acid. Neo pentane का आईयूपीएसी नेम है तो नियो पेंटेन, तो नियो बोलते हैं चार डिग्री को। नियो किसको बोलते हैं? चार डिग्री, मतलब बीच में कार्बन आएगा और चारों तरफ में कार्बन रहेगा, इसको बोलते हैं नियो पेंटेन। तो इसका आईयूपीएसी नेम पूछा है तो वन टू थ्री, दो नंबर पे दो को मिथाइल आएगा तो नाम हो जाएगा two comma two dimethyl propane, two comma two dimethyl propane. सब तरफ मिथाइल होगा तो गिनती आईयूपीएसी नेम में एक दो तीन होगा, तो ऊपर भी मिथाइल नीचे भी मिथाइल, तो two comma two dimethyl propane. अगला है कि साइक्लोहेक्सेन का सूत्र होता है, तो साइक्लोहेक्सेन, साइक्लो का मतलब होता है चारों तरफ से बंद होगा और प्रत्येक दो लाइन जहां पे मिलता है वो पॉइंट सी एच टू होता है, तो C H two C H two C H two ऐसा छह बार है, तो फॉर्मूला हो जाएगा सी सिक्स और एच ट्वेल्व, सी सिक्स और एच ट्वेल्व। इसी तरीका से याद रखना है कि यहाँ पर ई एन ई है, ई एन ई अगर आएगा तो ई एन ई का 120 डिग्री का कोण बनता है, ए एन ई आएगा तो उसमें ई हो गया 109 डिग्री 28 मिनट, ई हो गया A N E single bond, यहाँ पर हो गया 180 डिग्री, ये हो गया ट्रिपल बॉन्ड और ये हो गया डबल बॉन्ड। याद रखना है कि ये डबल बॉन्ड का है मतलब ई एन ई वाले का है, ये ट्रिपल बॉन्ड है, ट्रिपल बॉन्ड है तो यहाँ पर लिख दिए हैं कि ए एन ई वाले के लिए 180 degree, sorry A N E, A N E वाले के लिए कितना 109 डिग्री 28 मिनट, S P three, double bond आएगा तो 120 डिग्री एस पी टू और ट्रिपल बॉन्ड आएगा तो एस पी, ट्रिपल बॉन्ड आएगा तो क्या लिखेंगे एस पी। जीवन शक्ति का सिद्धांत किसने दिया था? बर्जिलियस ने। किसने दिया था? बर्जिलियस ने। बर्जिलियस पहला वैज्ञानिक था जो कि बताया था कि जीवन शक्ति के मतलब केवल जीवित चीज में ही कार-, कार्बनिक यौगिक मिलता है और किसी में कार्बनिक यौगिक नहीं मिलता है, जिसको गलत कौन किया था? वोहलर। वोहलर सबसे पहला कार्बनिक यौगिक बनाया था प्रयोगशाला में यूरिया। यूरिया का फॉर्मूला क्या होता है? N H two C O N H two. Ammonium cyanate को गर्म करके यूरिया बनाता है। अमोनियम साइनेट को गर्म करने में क्या बनता है? यूरिया। कार्बन कैसा होता है? कार्बन टेट्राहेड्रल होता है क्योंकि कार्बन चार बॉन्ड बनाता है और कार्बन कोवैलेंट बॉन्ड बनाता है। नींबू में क्या पाया जाता है? नींबू में पाया जाता है साइट्रिक एसिड। नींबू में क्या पाया जाता है? Citric acid. कार्बनिक यौगिक में मुख्य कौन से बॉन्ड होते हैं? कार्बनिक यौगिक में मुख्य कौन से बॉन्ड होते हैं? कोवैलेंट बॉन्ड होते हैं। कार्बन सबसे अधिक यौगिक बनाता है किस गुण के कारण? कैटेनेशन प्रॉपर्टी, श्रृंखलीय गुण के कारण कार्बन सबसे अधिक यौगिक का निर्माण, सबसे अधिक यौगिक का निर्माण करता है। श्रृंखलीय गुण को कहते हैं कैटेनेशन। कैटेनेशन। पिरिडीन, पिरिडीन क्या है? तो पिरिडीन हेट्रोसाइक्लिक है। पिरिडीन क्या होता है? बेंजीन में, ये जो बेंजीन है इसमें यहाँ पे आता है नाइट्रोजन, नाइट्रोजन आ जाता है। ध्यान रखना है कि इसमें जब नाइट्रोजन या कोई कार्बन हाइड्रोजन के अलावा जब कोई दूसरा चीज आता है तो उसको हम लोग हेट्रोसाइक्लिक, हेट्रो का मतलब होता है विषम, तो विषम में आना चाहिए नाइट्रोजन, फास्फोरस, सल्फर, ये सब आएगा तो इसको हेट्रोसाइक्लिक कहते हैं। तो पिरिडीन के फॉर्मूला में नाइट्रोजन आ जाता है इसलिए उसको हाइड्रो, इसलिए उसको हेट्रोसाइक्लिक कहते हैं।
ठीक है, उसके बाद पूछ रहा है कि साइक्लोब्यूटेन, साइक्लोब्यूटेन क्या है? तो ब्यूटेन के आगे लग गया साइक्लो, साइक्लो का मतलब बंद हो गया, और बंद को बोलते हैं एलिसाइक्लिक, एलिपैथिक बोलते हैं ओपन चेन को, जैसे मीथेन, इथेन, प्रोपेन, ये सब हो गया एलिपैथिक। एरोमेटिक बोलते हैं बेंजीन को, एरोमेटिक किसको बोलते हैं? एरोमेटिक बोलते हैं बेंजीन को। और एलिसाइक्लिक बोलते हैं जो चारों तरफ से केवल बंद हो, जो चारों तरफ से बंद रहेगा उसको हम लोग बोलते हैं एली, एलिसाइक्लिक। यहाँ पे पूछ रहा है कि ये किसका फॉर्मूला है। यहाँ देखो कार्बन तीन है और हाइड्रोजन चार है, तो तीन का दुगना छह, छह में दो घटाएंगे तो चार, दुगना से दो कम है, और जब दुगना से दो कम होता है तो वो होता है वाई एन ई। वो क्या होता है? Y N E. एल्डिहाइड का सामान्य सूत्र पूछ रहा है। एल्डिहाइड को हम लोग बोलते हैं सी एच ओ को, और सी एच ओ में ऑक्सीजन एक होता है, ऑक्सीजन क्या एगो एक होता है, तो एक ऑक्सीजन तो इसमें नहीं होगा, ये भी नहीं होगा, ये दोनों में ऑक्सीजन एक है। पर एल्डिहाइड का सूत्र देखो यहाँ क्या है, C H three C H O, तो C H three C H O में देखो कार्बन दो है और हाइड्रोजन का संख्या चार है, तो दुगना से दो ज्यादा है, तो दुगना से दो ज्यादा है, तो आंसर हो जाएगा बी नंबर। आंसर क्या हो जाएगा? बी नंबर। उसी तरह से एसीटोन, एसीटोन बोलते हैं डाइमिथाइल कीटोन को, तो ये हो गया एसीटोन के बारे में। उसके बाद डाइफिनाइल, डाइफिनाइल एमीन बोलते हैं एमीन, तो एमीन के आगे लग गया डाइफिनाइल, मतलब एमीन में दो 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 को बेंजीन ग्रुप जुड़ा, इसको बोलेंगे सेकेंडरी एमीन। क्या बोलेंगे? सेकेंडरी एमीन। उसी तरीका से यहाँ पर है, यहाँ पर है क्या, अल्फा हाइड्रोजन किसमें होता है? तो अल्फा हाइड्रोजन किसमें? तो अल्फा हाइड्रोजन है एसिड, एसिटिक एसिड में, इस समय फॉर्मिक एसिड है, एच आ जाएगा तो इसमें नहीं आएगा। एल्काइल ग्रुप का समान सूत्र होता है C N H two N plus plus one. तो सही तरीका से आप लोग को ऑब्जेक्टिव का कवर, कवर कर लेना है, ठीक है। तो इसमें सबका आंसर सही तरीका से दिया गया है, आप सही तरीका से इसको पढ़ते जाइएगा और सारा पहले से पढ़ाया हुआ है तो आप लोग को सही तरीका से, सही तरीका से समझ में आ जाएगा कि किसका आंसर किस तरह से क्या लाया गया है, ठीक है। तो इसको सही तरीका से आप लोग को सही तरीका से कवर कर लेना है। तो ये हो गया ऑर्गेनिक केमिस्ट्री का जितना भी ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है वो सारे ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन को हम लोग यहाँ पर कवर कर रहे हैं। तो आप लोग को सही तरीका से पूरा ऑर्गेनिक केमिस्ट्री का अच्छा से देख लेना है, क्योंकि फिजिकल इनऑर्गेनिक और इनऑर्गेनिक से नंबर उठाना आसान है, दिक्कत हो जाता है ऑर्गेनिक केमिस्ट्री में, क्योंकि सिलेबस काफ़ी बड़ा है और रिवीजन इसमें खोजता है। फोस्जिन गैस का सूत्र याद रखना है सी ओ सी एल टू, और यूरोट्रोपिन का सूत्र होता है सी सिक्स एच बारह एन फोर, सी सिक्स एच बारह एन फोर। उसी तरीका से जितना भी ऑब्जेक्टिव है सारा ऑब्जेक्टिव का सही सही बिल्कुल सही सही आंसर यहाँ पर दिया गया है, जिसको आप लोग को सही तरीका से एक बार अच्छे तरीका से रिवीजन कर लेना है, एक बार सही तरीका से इसका रिवीजन कर लेना है। तो आज पूरा ऑर्गेनिक केमिस्ट्री का एक एक क्वेश्चन को हम लोग सही तरीका से देख लिए हैं, इसको अच्छे तरीका से आप लोग, आप लोग कवर कर लीजिएगा। तो ये ऑर्गेनिक केमिस्ट्री का रिवीजन हो गया। Thank you.